नमस्कार दोस्तों, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि देश में क्या माहौल है, कैसा माहौल है, सभी इससे सभी जानते हैं। देखिएगा, सबसे बड़ी बात कि राजस्थान के अंदर शहीद स्मारक पर पिछले 40 दिनों से युवा मित्र जो कि अपना रोजगार छिन जाने के कारण आंदोलन कर रहे हैं, उन पर रोज़ दुखों के पहाड़ टूट रहे हैं। पहले एक साथी की जान चली गई, उससे पहले एक साथी पागल हो गया और उसके अलावा ऐसा मानसिक तनाव कि लोग बीमार हो रहे हैं, बेहोश हो रहे हैं और सर्दी में, बरसात में बीमार पड़ रहे हैं। महिलाएं हैं, अपने बच्चों को लेकर बैठी हैं। दयनीय स्थिति, एक ऐसा सदमा जो एक युवा मित्र खो दिया। सबसे बड़ी बात, ये जो आपके सामने लिख, नाम लिख रखा है लोकतंत्र, क्या लोकतंत्र आज केवल किताबों में ही रह गया है? बात इसलिए है क्योंकि ये युवा मित्र अपना आंदोलन कर रहे थे, तो शुरुआत के अंदर जब इन्होंने आंदोलन शुरू किया तो उनको डराया गया, धमकाया गया। ठीक है, सबसे बड़ी बात अभी तक परमिशन नहीं है। कितने दिन हो गए? चालीस दिन तो हो गए, अभी सात दिन पहले धरना प्रदर्शन करने की परमिशन नहीं है। और सबसे बड़ी बात, अभी थोड़े दिन पहले, कुछ दिन पहले, क्योंकि युवा की सबसे बड़ी आस होती है कि भाई किरोड़ी लाल मीणा उनके पास जाए तो वो अपनी आवाज़ सुनेंगे और रोज़गार बहाल करेंगे और सरकार तक बात पहुंचाएंगे। ऐसा ही महिलाओं ने किया। क्या किया उनके साथ? उनको पीटा गया, उन पर लाठियां बरसाई, पुरुष पुलिस द्वारा उनको ज़बरदस्ती खींचकर गाड़ी में बिठाया। वो रोती रही, चिल्लाती रही, कौन सुनने वाला। फिर रात को जयपुर के बाहर छोड़ दिया, थाने में ले गए। बात गलत हो रहा है कि भाई सरकार को सुनना चाहिए। अभी और कल एक महिला महिला एक बहन जिनके पिताजी गुजर गए, एक युवा जिनकी माताजी गुजर गई, अभी बताऊंगा मैं आपको फोटो, चलेगा बताता हूँ। एक महिला थी जिन जिनके मतलब जो लगभग चालीस दिनों से धरना पर थी। जब वो दो दिन पहले ये हुआ, सोचो क्या बीती होगी उसमें कि उनके जब घर वालों को ये खुशखबरी देने की इच्छा थी कि नहीं सरकार, भजनलाल सरकार अच्छा निर्णय लेगी और युवाओं को बहाल करेगी। जब उसके घर से ये मैसेज आता है कि उनके पिताजी नहीं रहे तो क्या बीती होगी। देखो ये है भाई, ये आपके चित्तौड़गढ़ से युवा मित्र बहन कृष्णा लोहार के पिताजी का स्वर्गवास हो गया, देवा देवीलाल जी लोहार।
आपको लगता है कि ये कहीं पे अमीर होंगे या किसी पार्टी में होंगे? लगता है, हैं? कि भाई किसी मुद्दे को कैसे दबाना है तो हथकंडे सभी के पास है। तो फिर इस, इसी के साथ एक और युवा है जिनकी माताजी का देहांत हो गया। मैं अभी वो भी फोटो बता देता हूँ। ये उदयपुर के युवा मित्र हैं, इनकी माताजी का देहांत हो गया पंद्रह तारीख को ही। तो इसे क्या लग रहा था कि भाई अब ऐसा होने वाला है, कौन होगा इनके घर? देखो ये ये मिट्टी की माटी के बने हुए, ये पीछे दीवारें देखो, ये टेबल देखो, क्या किसी अमीर फैमिली से हैं? नहीं ना। मतलब ऐसी निर्दय घटना, मतलब आप सोच नहीं सकते महिलाओं के साथ इस प्रकार के अत्याचार, फिर युवाओं को धमकियाँ देना, फिर उनकी जो पानी पीने की व्यवस्था है वो वहाँ से हटा देना, जो बाथरूम के गेट लगवा देना, परमिशन नहीं देना, सही है ना? हम्म, लोकतंत्र में जी रहे हैं। देखिएगा, और सबसे बड़ी बात है कि आप तक किसी आवाज़ को पहुँचने नहीं दिया जाता है। सच्चाई यही है कि अगर कोई आवाज़ उठाएगा तो दबा दिया जाएगा, चाहे वो किसी पर भी हो, चाहे सोशल मीडिया हो, चाहे ऐसे हो। सच्चाई यही है। देखिएगा, सबसे बड़ी बात है, अच्छी बात है कि आते ही, यहाँ पर आते ही भजनलाल सरकार ने सत्तर हज़ार पदों की घोषणा की। मुझे बता सकते हैं कि सत्तर हज़ार पदों का वर्गीकरण किस किस विभाग में कितने पद हैं? नहीं आए हैं ना, समझ सकते हैं। देखिएगा, फिर भी युवा आस लगाए बैठे हैं कि हमारी सरकार सुनेगी, जरूर सुने। क्यों? चालीस दिन वो हो गए, सात दिन वो, यानी पचास दिन होने के आए हैं। उनका उनका खर्चा कैसे चल रहा होगा? सभी उधार लेकर आए घर से, घर वालों से, इधर उधर से कि भाई नहीं, सरकार जरूर सुनेगी। भजनलाल शर्मा हमारे अच्छे मुख्यमंत्री हैं, पहली बार एमएलए से सीधे मुख्यमंत्री बने हैं, तो बिल्कुल उन्होंने दुख देखा है तो जरूर सुनेगी, ऐसी आस लगाए बैठे हैं युवा। वो किरोड़ी लाल मीणा जी से भी आस लगाए बैठे हैं अभी तक भी। फिर सबसे बड़ी बात है कि भाई लोकतंत्र है तो लोकतंत्र के अंदर इनके अधिकारों को ना छीना जाए, सरकार इन पर ध्यान दे। सत्रह हज़ार पदों की घोषणा की अच्छी बात है, सत्तर हज़ार पदों की घोषणा का वर्गीकरण कहाँ? फिर जो शहीद स्मारक पर धरना दे रहे हैं वो एक आंदोलन नहीं है, वहाँ पर पांच आंदोलन चल रहे हैं, चाहे रीट के हो, रीट की नियुक्तियों के हो, एडिशनल डिग्री वाले हो, अलग अलग जगह। तो इस बात को ध्यान देना चाहिए और जल्द से जल्द युवाओं को बहाल करना चाहिए, क्योंकि युवाओं के अंदर अच्छे मैसेज जाने चाहिए। ये कदापि सही नहीं है कि भाई इस प्रकार रोजगार छीना जाए, तो कहीं ना कहीं ये पूरे राजस्थान के युवाओं के लिए कुठाराघात है।
सही है ना? चलेगा, हमें उम्मीद है कि भाई सरकार जल्द से जल्द इनकी ओर ध्यान दे, रोजगार बहाल करे और जनता के अंदर एक अच्छा मैसेज दे। जय हिंद।